क्वेश्चन है, अस्तोमा सदगमय सूक्ति कहाँ से ली गई है? ऑप्शन नंबर ए है अर्थवेद से, ऑप्शन नंबर बी है सामवेद से, ऑप्शन नंबर सी है ऋग्वेद से, ऑप्शन नंबर डी है यजुर्वेद से। तो कौन से वेद से ली गई है ये आपको बताना है, अस्तोमा सदगमय सूक्ति। तो कमेंट के माध्यम से आपने आंसर दे दिया होगा। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, ऋग्वेद से ली गई है अस्तोमा सदगमय सूक्ति। नेक्स्ट वन हमारा, इस्लाम धर्म के प्रवर्तक पैगंबर मोहम्मद का जन्म कहाँ हुआ था? ऑप्शन नंबर ए है मदीना में, ऑप्शन नंबर बी है बगदाद में, ऑप्शन नंबर सी है मक्का में, ऑप्शन नंबर डी है तेहरान में। तो कहाँ पर हुआ था मोहम्मद साहब का जन्म है, जिन्हें इस्लाम धर्म का प्रवर्तक कहा जाता है? तो ये आपको कमेंट के माध्यम से इसका आंसर बताना है। तो आपने आंसर दे दिया होगा। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, मक्का में हुआ था मोहम्मद साहब का जन्म है, जिसे पवित्र स्थान मानते हैं इस्लाम धर्म के लोग। नेक्स्ट हमारा, बंगाल में भक्ति आंदोलन के प्रवर्तक थे। ऑप्शन नंबर ए है चैतन्य, ऑप्शन नंबर बी है रामानंद, ऑप्शन नंबर सी है नामदेव, ऑप्शन नंबर डी है रामानुज। तो इन चारों में से कौन थे बंगाल में भक्ति आंदोलन के प्रवर्तक, ये आपको बताना है। तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, चैतन्य थे भक्ति आंदोलन के प्रवर्तक बंगाल में। नेक्स्ट हमारा, सिख गुरु अर्जुन देव किसके शासनकाल में थे? ऑप्शन नंबर ए है अकबर के शासनकाल में, ऑप्शन नंबर बी है हुमायूं के शासनकाल में, ऑप्शन नंबर सी है शाहजहाँ के शासनकाल में, ऑप्शन नंबर डी है जहांगीर के शासनकाल में। तो सिख गुरु अर्जुन देव किसके शासनकाल में थे? चार ऑप्शन आपके पास में है, अकबर, हुमायूं, शाहजहाँ और जहांगीर। तो कमेंट के माध्यम से आपने आंसर दे दिया होगा। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, शाहजहाँ के शासनकाल के समय थे गुरु अर्जुन देव। नेक्स्ट हमारा, इनमें से कौन सा युग में सही है? ऑप्शन नंबर ए है भरतनाट्यम में आंध्र प्रदेश से संबंधित है, ऑप्शन नंबर बी है कुचिपुड़ी मध्य प्रदेश से संबंधित है, ऑप्शन नंबर सी है कथकली केरल राज्य से संबंधित है, ऑप्शन नंबर डी है कथक केरल राज्य से संबंधित है। तो इन इनमें से जो कौन सा नृत्य है किस राज्य से सही युग में से सुमेलित है, उसका आंसर आपको बताना है। तो आंसर आपने दे दिया होगा। तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, कथकली जो नृत्य है वह केरल राज्य से संबंधित है। तो ये युग में बिल्कुल सही है। नेक्स्ट हमारा, सितारा देवी का संबंध है। ऑप्शन नंबर ए है कथक नृत्य से, ऑप्शन नंबर बी है गरबा नृत्य से, ऑप्शन नंबर सी है मणिपुरी नृत्य से, ऑप्शन नंबर डी है हिंदुस्तानी गायन से। तो आपको बताना है सितारा देवी का संबंध बताना है। चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं, तो आपने कमेंट के माध्यम से आंसर दे दिया होगा। तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए कथक नृत्य से संबंधित है। नेक्स्ट हमारा, मात्र 16 वर्ष की आयु में किस नृत्यांगना को गुरुदेव रविन्द्रनाथ टैगोर ने कथक साम्राज्ञी कहकर गौरवान्वित किया था? ऑप्शन नंबर ए है भारती गुप्ता को, ऑप्शन नंबर बी है सितारा देवी को, ऑप्शन नंबर सी है मालविका सरकार को, ऑप्शन नंबर डी है शोभना नारायण को। तो किसको कहा था गुरुदेव रविंद्रनाथ टैगोर ने कथक सम्राज्ञी? चार ऑप्शन आपके पास में है, तो इसमें आपने कमेंट के माध्यम से आंसर दे दिया होगा। तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर है option number B Sitara Devi को कथक सम्राज्ञी कहा था गुरुदेव रविन्द्रनाथ टैगोर ने। नेक्स्ट हमारा, राउफ किस राज्य की प्रमुख लोक नृत्य शैली है? ऑप्शन नंबर ए है झारखंड की, ऑप्शन नंबर बी है राजस्थान की, ऑप्शन नंबर सी है बिहार की, ऑप्शन नंबर डी है जम्मू कश्मीर की। तो आपको बताना है कि राउफ किस राज्य की प्रमुख लोक नृत्य शैली है। चार ऑप्शन आपके पास में है, झारखंड, राजस्थान, बिहार और जम्मू कश्मीर। तो कमेंट के माध्यम से आपने आंसर दे दिया होगा। तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर है option number D, Jammu Kashmir की लोक नृत्य शैली है राउफ। नेक्स्ट हमारा, लावणी किस राज्य का प्रसिद्ध लोक नृत्य है? ऑप्शन नंबर ए है महाराष्ट्र का, ऑप्शन नंबर बी है गुजरात का, ऑप्शन नंबर सी है असम का, ऑप्शन नंबर डी है पश्चिम बंगाल का। तो लावणी किस राज्य का लोक नृत्य है? चार ऑप्शन आपके पास में है, महाराष्ट्र, गुजरात, असम और पश्चिम बंगाल। तो कमेंट के माध्यम से आपने आंसर दे दिया होगा। तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, महाराष्ट्र राज्य का प्रसिद्ध लोक नृत्य है लावणी। नेक्स्ट हमारा, गोर नृत्य किस जनजाति से संबंधित है? ऑप्शन नंबर ए है बेगा जनजाति से, ऑप्शन नंबर बी है मुडिया जनता जनजाति से, ऑप्शन नंबर सी है दंदानी जनजाति से, ऑप्शन नंबर डी है कोरकू जनजाति से। तो गोर नृत्य का संबंध आपको बताना है। चार ऑप्शन आपके पास में है, तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, मुडिया जनजाति से संबंधित है गोर नृत्य।
नेक्स्ट हमारा, इनमें से कौन सा युग में सुमेलित है? ऑप्शन नंबर ए है नकल बिहार से संबंधित है। ऑप्शन नंबर बी है अंकिया नाट असम से संबंधित है। ऑप्शन नंबर सी है तमाशा ओडिशा से संबंधित है। ऑप्शन नंबर डी है वाद्य पंजाब से संबंधित है। तो इनमें से सही सुमेलित युग्म आपको बताना है चारों ऑप्शन में से। तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, अंकिया नाट जो नृत्य है वह असम राज्य से संबंधित है। ये ऑप्शन बिल्कुल सही है। नेक्स्ट हमारा, पंडित जसराज ने इनमें से किस क्षेत्र में अपनी प्रतिष्ठा स्थापित की है? ऑप्शन नंबर ए है साहित्य लेखन में, ऑप्शन नंबर बी है शास्त्रीय गायन में, ऑप्शन नंबर सी है वाद्य वादन में, ऑप्शन नंबर डी है शास्त्रीय नृत्य में। तो पंडित जसराज का कार्य क्षेत्र आपको बताना है। चार ऑप्शन आपके पास में है, साहित्य लेखन, शास्त्रीय गायन, वाद्य वादन और शास्त्रीय नृत्य। तो आपने आंसर दे दिया होगा कमेंट के माध्यम से। तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा तो ऑप्शन नंबर बी, शास्त्रीय गायन से संबंधित है पंडित जसराज। नेक्स्ट हमारा, मृदंग होता है। ऑप्शन नंबर ए है दो मुँह वाला ढोल, ऑप्शन नंबर बी है एक प्रकार की बांसुरी, ऑप्शन नंबर सी है एक मृग, ऑप्शन नंबर डी है एक तार वाला वाद्य यंत्र। तो बताना है आपको मृदंग क्या होता है। चार ऑप्शन आपके पास में है। तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, दो मुँह वाला ढोल होता है जिसे हम मृदंग कहते हैं। नेक्स्ट हमारा, वी वी सुब्रमण्यम कौन सा वाद्य यंत्र बजाते हैं? ऑप्शन नंबर ए है पखावज, ऑप्शन नंबर बी है सितार, ऑप्शन नंबर सी है सितार, ऑप्शन नंबर डी है वायलिन। तो इनमें से कौन सा वाद्य यंत्र बजाते थे वी वी सुब्रमण्यम, ये आपको बताना है कमेंट के माध्यम से। तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, वायलिन बजाते थे वी वी सुब्रमण्यम में। नेक्स्ट हमारा, चित्रकला की मुगल शैली का प्रारंभ किया था। ऑप्शन नंबर ए है अकबर ने, ऑप्शन नंबर बी है जहांगीर ने, ऑप्शन नंबर सी है शाहजहां ने, ऑप्शन नंबर डी है हुमायूं ने। तो किसने चित्रकला की मुगल शैली का प्रारंभ किया था? चार ऑप्शन आपके पास में है, अकबर, जहांगीर, शाहजहां और हुमायूं। तो कमेंट के माध्यम से आंसर दीजिए। तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी, हुमायूं ने प्रारंभ की थी चित्रकला की मुगल शैली।
नेक्स्ट हमारा, दुष्यंत को प्रेम पत्र लिखती शकुंतला का चित्रण किसने किया है? ऑप्शन नंबर ए है राजा रवि वर्मा ने, ऑप्शन नंबर बी है जेमिनी राय ने, ऑप्शन नंबर सी है अरविंद घोष ने, ऑप्शन नंबर डी है नंदलाल बोस ने। तो किसने चित्रण किया है दुष्यंत को प्रेम पत्र लिखती हुई शकुंतला का चित्रण? चार ऑप्शन आपके पास में है, तो इसका आंसर जल्दी से बताइए। तो इसमें आज हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, राजा रवि वर्मा ने चित्रण किया है शुकन शकुंतला का, जो कि दुष्यंत को प्रेम पत्र लिख रही है। नेक्स्ट हमारा, गंधार शैली की मूर्ति में बुद्ध का सारनाथ में हुए प्रथम धर्म उपदेश से संबंध प्रवचन मुद्रा का नाम है। ऑप्शन नंबर ए है धर्म चक्र, ऑप्शन नंबर बी है ध्यान, ऑप्शन नंबर सी है भूमि स्पर्श, ऑप्शन नंबर डी है अभय। तो आपको बताना है कि जो सारनाथ में प्रथम धर्म का उपदेश दिया था बुद्ध ने, तो वो जो प्रवचन मुद्रा है उसका नाम क्या है वो आपको बताना है कमेंट के माध्यम से। तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, इसे हम धर्म चक्र कहते हैं प्रवचन मुद्रा को। नेक्स्ट हमारा, शंकराचार्य ने चार मठों की स्थापना कहाँ कहाँ की थी? ऑप्शन नंबर ए है काशीपुरी, रामेश्वरम और द्वारिका में। ऑप्शन नंबर बी है बद्रीनाथपुरी, श्रृंगेरी और द्वारिका में। ऑप्शन नंबर सी है काशीपुरी, श्रृंगेरी और द्वारिका में। ऑप्शन नंबर डी है ऋषिकेशपुरी, श्रृंगेरी और द्वारिका में। तो इन चारों ऑप्शन में से आपको करेक्ट आंसर बताना है कि शंकराचार्य ने चार मठों की स्थापना कहाँ कहाँ की थी। तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, बद्रीनाथ, पुरी, श्रृंगेरी और द्वारिका में चार मठों की स्थापना की थी शंकराचार्य के द्वारा। नेक्स्ट हमारा, खालसा के पांच अनिवार्य लक्षण जिन्हें पांच कक्के कहते हैं किसने निर्धारित किए थे? तो ऑप्शन नंबर ए है गुरु नानक देव ने, ऑप्शन नंबर बी है गुरु अर्जुन देव ने, ऑप्शन नंबर सी है गुरु गोविंद सिंह ने, ऑप्शन नंबर डी है गुरु रामदास ने। तो आपने देखे होंगे सिख धर्म के लोग हाथ में कड़ा पहनते हैं, सिर में कंघा रखते हैं, बाल बड़े रखते हैं। तो इस प्रकार से इनको पांच अनिवार्य लक्षण निर्धारित किए थे खालसा धर्म में। तो किसने निर्धारित किए थे? चार ऑप्शन आपके पास में है, नानक देव, अर्जुन देव, गोविंद सिंह और रामदास।
तो कमेंट के माध्यम से इसका आंसर बताइए। तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, गुरु गोविंद सिंह ने ये निर्धारित किए थे। नेक्स्ट हमारा, तीर्थकर शब्द संबंधित है। ऑप्शन नंबर ए है बौद्ध धर्म से, ऑप्शन नंबर बी है हिंदू धर्म से, ऑप्शन नंबर सी है जैन धर्म से, ऑप्शन नंबर डी है इस्लाम धर्म से। तो आपको बताना है कि कमेंट के माध्यम से कि तीर्थकर जो शब्द है वो किससे संबंधित है। चार धर्मों के नाम आपके पास लिखे हुए हैं, बौद्ध धर्म, हिंदू धर्म, जैन धर्म और इस्लाम धर्म है। तो इसका कमेंट के माध्यम से आंसर बताइए। और आज का ये 20 क्वेश्चन वाला जीके का वीडियो कैसा लगा आपको कमेंट के माध्यम से बताइए और आपने कितने क्वेश्चन सही किए। और इस वीडियो को अपने सभी दोस्तों के साथ फेसबुक और व्हाट्सएप अकाउंट के माध्यम से शेयर भी कर दीजिए दोस्तों। तो आज के लिए दोस्तों इतना ही। थैंक यू दोस्तों।